दुनिया में कुदरत के ऐसे अनोखे अजूबे दिखाई देते हैं जिसे जानकर हैरानी होती है। कोई नदी रंग बिरंगी हो जाती है तो कहीं पर दो समुद्रों के बीच का पानी अलग दिखाई देने लगता है। इन सब के बीच एक ऐसा देश है जहां नदियों का रंग अचानक नारंगी हो गया। यहाँ के नेशनल पार्क की नदियां, नहर और अन्य वाटर रिसोर्सेज का रंग बदलकर ऑरेंज कलर हो गया। इसे जानकर हर कोई हैरान है। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि अचानक यहाँ की नदियां ऑरेंज कलर का क्यों हो गया। नमस्कार दोस्तों, Alaska के कोबुक वैली नेशनल पार्क में अचानक नदियों, नहरों और दूसरे जल स्रोतों का पानी अचानक नारंगी हो गया। इस बारे में Alaska विश्वविद्यालय के इकोलॉजिस्ट पैट्रिक सुलिवन ने कहा कि यहाँ कहीं से भयानक प्रदूषण हो रहा है। प्रदूषण की वजह क्या है, क्यों नारंगी रंग हो रहा है पानी, हम इसके कारण खोजने में जुटे हुए हैं। पैट्रिक अपने टीम के साथ नदियों के किनारे किनारे यात्रा कर रहे हैं। पैट्रिक अपने पास एक ग्लॉक पिस्टल रखे हुए हैं ताकि नदी के किनारे घूमते घूमते वहां पाए जाने वाले भूरे भालुओं से खुद को बचा सके। जब पैट्रिक ने इन नदियों का पानी का पीएच टेस्टिंग किया तो पता चला कि इन नदियों के पानी में ऑक्सीजन लेवल बहुत कम है। इन नदियों का पानी का पीएच लेवल 6.4 है। यह किसी सामान्य नदी के पानी से 100 गुना ज़्यादा एसिडिक हो गया है। इस नदी के पानी में सल्फ्यूरिक एसिड की मात्रा दिखाई दे रही है। इस पानी में लोहे की मात्रा भी बहुत ज़्यादा पाई गई है। यह पानी पीने लायक बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ की सबसे बड़ी नदी सेलमन नदी है, जिसकी धाराएं इस घाटी में फैली हुई है। यहाँ पर 1000 किलोमीटर लंबी चौड़ी चोटियां हैं जिन पर बर्फ जमी रहती है। यहाँ अमेरिका की ऐसे नदी भी शामिल है जहाँ इंसान का पहुंच ना के बराबर है या बहुत कम है, इसलिए यहाँ पर प्रदूषण की आशंका कम है। लेकिन नदी का पानी नारंगी होना अभी भी वैज्ञानिक को परेशान कर रही है। वैज्ञानिक आज भी परेशान है कि नदी का पानी नारंगी कैसे हो गया। 1980 के दशक में यहाँ का पानी एकदम साफ होता था और तलहटी दिखाई देती थी। इनमें गुलाबी रंग की साल्मन मछलियाँ तैरती रहती थी और जो ऊपर से देखा जा सकता था। लेकिन इस समय इस नदी का एक तिहाई हिस्सा यानी 110 किलोमीटर की लंबाई की नदी लगभग नारंगी रंग में बदल चुकी है। नदी में कम से कम 75 धाराएं अपना रंग बदल चुकी है। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि यह नदी में किसी प्रकार के मानवीय प्रदूषण की वजह से रंग परिवर्तित नहीं हुआ है। यह रंग परिवर्तित हुआ है इसमें सैकड़ों साल पुरानी बर्फ के गलने की वजह से। सैकड़ों साल पुरानी बर्फ यहाँ के पहाड़ियों में जमा है। इन बर्फों को परमाफ्रॉस्ट कहते हैं। जब ये परमाफ्रॉस्ट पिघलते हैं तो अपने साथ जमा हुआ खनिज तत्व और विशेषकर लोहा को नदी में मिला लेते हैं। अब सवाल उठता है कि चलो नदी में परमाफ्रॉस्ट या लोहा पिघलने की वजह से इनका स्वाद में परिवर्तन हो सकता है, लेकिन ये नारंगी क्यों हुआ? ये सवाल की जानकारी अभी भी स्पष्ट नहीं हो पाई है। परंतु वैज्ञानिक यह भी मानते हैं कि एसिड की अधिक मात्रा होने की वजह से यह प्राकृतिक तौर पर यह कलर परिवर्तन हो रहा है।
चाहे कारण कुछ भी हो, लेकिन नदी के पानी का नारंगी होना और उसके प्रॉपर्टीज में परिवर्तन होना चिंता का विषय है, क्योंकि यहाँ की नदियों के प्रदूषण से सिर्फ इंसान प्रभावित नहीं होंगे, बल्कि जंगल में पाए जाने वाले जीव जंतु और जो मछली और अन्य जीव जंतु जो जल में पाए जाते हैं और जलीय पौधे के लिए खतरा है। इसलिए वैज्ञानिकों को कलर चेंज होने का असली कारण खोजकर उसका निदान करना आवश्यक है। आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार के इंफॉर्मेशन रिलेटेड वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।